एक दिन निकले शहर को, दिल में बड़े अरमान थे, एक तरफ झाड़ियां थी, एक तरफ शमशान थे। चलते चलते पैरों से एक हड्डी टकराई, उस हड्डी के ये बयान थे, ऐ चलने वाले मुसाफिर जरा देख के चल, कभी हम भी इंसान थे। नमस्कार साथियों, Ram Campus यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे प्राचीन हरियाणा के बारे में। प्राचीन हरियाणा के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले साथियों, जो भी साथी मेरे चैनल के ऊपर पहली बार आया है उनसे मेरा अनुरोध है कि मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले। और साथियों, आपसे विनती है इस वीडियो को अपने साथियों के पास, अपने दोस्तों के पास ज्यादा से ज्यादा संख्या में शेयर करें। साथियों, शुरुआत करते हैं आज की क्लास की। देखिए पहला क्वेश्चन, पुराणों में मुख्य रूप से वामन पुराण में हरियाणा के प्राचीन साहित्य के बारे में जानकारी मिलती है। पुराणों की संख्या अठारह है। पुराणों में मुख्य रूप से वामन पुराण में हरियाणा के प्राचीन साहित्य की जानकारी मिलती है और स्कंद पुराण में भी हरियाणा की जानकारी मिलती है। अगला क्वेश्चन है, वामन पुराण में हरियाणा के प्रमुख सात वनों का उल्लेख मिलता है। ये क्वेश्चन पेपर के अंदर आ चुका है। वामन पुराण में हरियाणा के सात वनों का उल्लेख मिलता है। हरियाणा के कितने वनों का उल्लेख मिलता है? सात वनों का उल्लेख मिलता है। वो सात वन कौन कौन से हैं? देखिए साथियों, काम्यक वन, अदिति वन, फलकी वन, व्यास वन, सूर्य वन, मधु वन और शीत वन। ये सात वन है जिनका उल्लेख वामन पुराण में मिला है। काम्यक वन, अदिति वन, फलकी वन, व्यास वन, सूर्य वन, मधु वन और शीत वन। अगला क्वेश्चन देखिए साथियों, वामन पुराण में हरियाणा में बहने वाली नौ नदियों का उल्लेख मिलता है। वो तो बात हो गई वनों की, सात वनों का जिक्र हरियाणा में मिलता है वामन पुराण के अनुसार। अब बात है नदियों की। वामन पुराण के ही अनुसार हरियाणा में बहने वाली नौ नदियों का उल्लेख मिलता है। वो नदियां हैं सरस्वती, वैतरणी, आपगा, मंदाकिनी, मधुशर्वा, अंशुमती, कौशिकी, दृशद्वती और हिरण्यवती। ये नौ नदियां हैं सरस्वती, वैतरणी, आपगा, मंदाकिनी, मधुशर्वा, अंशुमती, कौशिकी, दृशद्वती और हिरण्यवती। इन नौ नदियों का उल्लेख मिलता है वामन पुराण के अनुसार हरियाणा में। वामन पुराण के अनुसार ये नौ नदियां हरियाणा में बहती थी। अगला क्वेश्चन देखें, वैदिक काल के अनुसार हरियाणा भरतवंश की भूमि का इतिहास रहा है। वैदिक काल के अनुसार हरियाणा भरतवंश की भूमि का इतिहास रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए साथियों, आर्यों का पहला संघर्ष पणियों के साथ हुआ। पणियों का क्षेत्र पणप्रस्थ कहलाता है। आर्य जिन्होंने भारत में सर्वप्रथम सभ्यता का विकास किया था, आर्यों का पहला संघर्ष पणियों के साथ हुआ था। पणियों का क्षेत्र पणप्रस्थ कहलाता है। इस चीज का सभी स्टूडेंट को पता है कि पणप्रस्थ क्षेत्र जो है वो वर्तमान में पानीपत के नाम से जाना जाता है। जैसे साथियों ये हरियाणा का क्षेत्र है, तो ये जो क्षेत्र है ये पानीपत है वर्तमान में। पानीपत का प्राचीन नाम है पणप्रस्थ। पणप्रस्थ पणियों के कारण इसका नाम पड़ा था। पणप्रस्थ पणियों के कारण इसको बोला जाता है, क्योंकि पणी पणी एक जाति होती थी, आदिवासी जाति इस क्षेत्र में रहती थी। प्राचीन हरियाणा के समय में इस क्षेत्र में पण जाति रहती थी, उसी कारण इस क्षेत्र को बोला जाता था पणप्रस्थ, पणियों का क्षेत्र। उनके साथ आर्यों का पहला संघर्ष हुआ था। उनके साथ आर्यों का पहला संघर्ष हुआ था। क्यों हुआ था? पणी आर्यों के किरणवंतो विश्वमार्यम के सिद्धांत को नहीं मानते थे। पणी आर्यों के किरणवंतो विश्वमार्यम सिद्धांत को नहीं मानते थे। ये सिद्धांत क्या है? किरणवंतो विश्वमार्यम, किरणवंतो विश्वमार्यम, इसका अर्थ है विश्व को आर्य बनाते चलो, संसार को आर्य बनाते चलो, संसार के अंदर आर्यत्व को फैला दो। और पणियों ने आर्यों का किरणवंतो विश्वमार्यम सिद्धांत नहीं माना। इस सिद्धांत को न मान के पणी जाति के लोग अपने आप को श्रेष्ठ मानते थे। यही कारण था इनके बीच में संघर्ष हुआ, जो आर्यों का पहला संघर्ष था भारत की धरती के ऊपर पणी जाति के विरुद्ध। अगला क्वेश्चन देखिए साथियों, आर्यों का प्रथम पराक्रमी राजा मनु था। राजा मनु के चार पुत्र थे। आर्यों का प्रथम पराक्रमी राजा मनु था। मनु के चार पुत्र थे। मनु के चार पुत्र थे इक्ष्वाकु, परशु, सुद्युमन और शर्याति। मनु राजा के चार पुत्र थे और मनु राजा आर्यों का पहला पराक्रमी राजा हुआ था। इक्ष्वाकु, परशु, सुद्युमन और शर्याति, इसके चार पुत्र थे। अगला क्वेश्चन है, सुद्युमन और शर्याति का संबंध हरियाणा से रहा है। यही काम की चीज है हमारे पेपर के लिए। सुद्युमन, सुद्युमन और शर्याति का संबंध हरियाणा से रहा है। मनु राजा के चार पुत्र थे, इक्ष्वाकु, परशु, सुद्युमन और शर्याति। जैसे ये भारत का देश है तो हरियाणा साथियों यहां पे है, ये हरियाणा है। इक्ष्वाकु और परशु को बाकी भारत का क्षेत्र दे दिया राजा मनु ने, और जो उसके छोटे बेटे थे सुद्युमन और शर्याति, उनको दे दिया हरियाणा का क्षेत्र। सुद्युमन और शर्याति को दे दिया राजा मनु ने हरियाणा का क्षेत्र। उनको हरियाणा का कौन कौन सा क्षेत्र दिया गया इसके बारे में पढ़ें। अगला क्वेश्चन, सुद्युमन का शासन सतलुज और सरस्वती नदी के बीच का क्षेत्र था। सुद्युमन का शासन सतलुज और सरस्वती नदी के बीच का क्षेत्र था। वर्तमान में अंबाला और कुरुक्षेत्र का क्षेत्र है। वर्तमान में ये क्षेत्र अंबाला और कुरुक्षेत्र का क्षेत्र है। यो है भाई ये तो अंबाला का है और ये कुरुक्षेत्र का है। अंबाला और कुरुक्षेत्र का क्षेत्र ये वर्तमान में है जो सुद्युमन को दिया गया था। अगला क्वेश्चन देखें, हरियाणा के शेष भाग में राजस्थान की सीमा तक शर्याति का शासन था। हरियाणा के शेष भाग में अंबाला और कुरुक्षेत्र के क्षेत्र के अंदर तो शासन था सुद्युमन का, बाकी बचता क्षेत्र, बाकी बचा हुआ क्षेत्र हरियाणा का, वो क्षेत्र था शर्याति का। हमें सुद्युमन के बारे में ज्यादा नहीं पढ़ना, हमें पढ़ना है सिर्फ शर्याति के बारे में, क्योंकि इससे संबंध क्वेश्चन बन सकता है भाई पेपर के अंदर। अगला क्वेश्चन देखें, शर्याति की राजधानी नारनौल के आसपास थी। शर्याति की राजधानी नारनौल के आसपास थी। इस तरह का क्वेश्चन कई बार पेपर के अंदर पूछा जाता है कि राजा शर्याति की राजधानी हरियाणा में कहां पर थी, तो नारनौल के आसपास का जो क्षेत्र था वो उसकी राजधानी थी। अगला क्वेश्चन है, राजा शर्याति ने पुरोहित च्यवन ऋषि के द्वारा अश्वमेध यज्ञ का आयोजन करवाया। राजा शर्याति ने अपने पुरोहित च्यवन ऋषि के द्वारा अश्वमेध यज्ञ करवाया। अश्वमेध यज्ञ होता है, अश्व का अर्थ होता है घोड़ा, घोड़ा छोड़ना। राजा घोड़ा छोड़ने वाला यज्ञ करवाता है और वो घोड़ा जहां जहां भी जाता है वहां वहां उस राजा की अधीनता स्वीकार कर ली जाती है। जहां उस घोड़े को रोक लिया जाता है तो उसका मतलब होता है कि उस राजा का विरोध दर्शाया गया है, उस राजा को उस शासक के साथ युद्ध करना पड़ता है। ये होता है अश्वमेध यज्ञ। ये अश्वमेध यज्ञ करवाया राजा शर्याति ने, किसके द्वारा करवाया? अपने पुरोहित च्यवन ऋषि द्वारा अश्वमेध यज्ञ करवाया। च्यवन ऋषि के बारे में कई बार पेपर में पूछा गया है, हरियाणा के पेपरों में कौन सा क्वेश्चन पूछा गया है? च्यवन ऋषि का संबंध नारनौल के डोसी नामक स्थान से रहा है। ये क्वेश्चन पेपर में पूछा जा चुका है। च्यवन ऋषि का संबंध हरियाणा के किस क्षेत्र से है? च्यवन ऋषि का संबंध नारनौल के ढोसी नामक स्थान से है। ये क्वेश्चन तो लगभग सभी बच्चों को पता होगा, लेकिन ये चीज याद रखने वाली है भाई। ढोसी वाला क्वेश्चन हो गया पुराना, अब ये क्वेश्चन बिल्कुल नया है, पेपर के अंदर बन सकता है। च्यवन ऋषि किसके दरबारी पुरोहित थे? च्यवन ऋषि किसके दरबार में पुरोहित थे? तो वो राजा शर्याति के दरबार में पुरोहित थे। अगला क्वेश्चन देखिए साथियों, राजा ययाति के पुत्र पुरु के नाम पर इस वंश का नाम पुरु अथवा पौरव पड़ा। राजा ययाति हुआ, उसका एक पुत्र हुआ पुरु, उसी के नाम पर इसी वंश का नाम पुरु पड़ा अथवा पौरव पड़ा। अगला क्वेश्चन है, पुरुवंशी राजा दुष्यंत और कण्व ऋषि की पुत्री शकुंतला के पुत्र भरत के नाम पर देश का नाम भारत पड़ा। ये क्वेश्चन पेपर में कई बार पूछा जाता है, Haryana Gk में भी और नेशनल जीके में ज्यादातर पूछा जाता है। भारत देश का नाम भारत किसके नाम पर पड़ा? पुरुवंशी राजा दुष्यंत और कण्व ऋषि की पुत्री शकुंतला। राजा दुष्यंत और उसकी पत्नी शकुंतला के पुत्र भरत के नाम पर हमारे देश का नाम भारत पड़ा। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। भारत भरत के नाम पर भारत का नाम पड़ा साथियों, भरत के नाम पर भारत का नाम पड़ा। अब भारत की जो भूमि है और वर्तमान में भी जो भारत की जो भूमि है, भारत देश का जो क्षेत्र है, भारत की भूमि को भारती बोला जाता है। भारत की भूमि को भरत की भूमि बोला जाता है या भारती बोला जाता है। और यहाँ के जो मूल निवासी हैं, यहाँ के जो मूल निवासी हैं, कहाँ के, भारत देश के जो मूल निवासी हैं, उनको भरत की संतान कहा जाता है। यहाँ के मूल निवासी भरत की संतान और यहाँ की धरती को भारती कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, पौरव वंश को भरत वंश के नाम से जाना जाने लगा। इसी वंश को, पौरव वंश पहले था, पुरु वंश या पौरव वंश, इसी वंश को भरत वंश के नाम से जाना जाने लगा, भरत वंश या भरत कुल, क्योंकि ये काफी महान राजा हुए हैं, इन्हीं के नाम पर पूरे देश का नाम भारत पड़ा है, तो इन्हीं के नाम पे ये वंश भरत वंश के नाम से जाना जाने लगा। अगला क्वेश्चन है, भरत वंश में महान राजा कुरु हुए, जिनके नाम पर हरियाणा में कुरु वंश का नाम पड़ा। भरत वंश में ही एक महान राजा कुरु हुए, इन्हीं के नाम पे हरियाणा राज्य में इस वंश का नाम कुरु वंश पड़ा। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में राजा कुरु को कुरु श्रवण कहा गया है। राजा कुरु को ऋग्वेद में कुरु श्रवण के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, राजा कुरु के नाम पर कुरुक्षेत्र का नाम पड़ा। राजा कुरु के नाम पे ही कुरुक्षेत्र नाम पड़ा। वर्तमान में भी तो यही नाम है कुरुक्षेत्र का, इसका अर्थ यही है कुरुक्षेत्र, कुरु का क्षेत्र, राजा कुरु का क्षेत्र, राजा कुरु के नाम के ऊपर कुरुक्षेत्र का नामकरण हुआ है, कुरुक्षेत्र वर्तमान में भी यही नाम है। अगला क्वेश्चन है, कुरुक्षेत्र के दक्षिणी क्षेत्र को खांडवप्रस्थ कहा जाता है। कुरुक्षेत्र के दक्षिणी क्षेत्र को, कुरुक्षेत्र के दक्षिणी भाग को खांडवप्रस्थ कहा जाता है। जैसे साथियों ये हरियाणा है, इसमें ये जो क्षेत्र है ये कुरुक्षेत्र है। इस कुरुक्षेत्र का जो दक्षिणी हिस्सा था, दक्षिणी क्षेत्र था, उसे बोला जाता था खांडवप्रस्थ, उस समय में बोला जाता था। अगला क्वेश्चन है, कुरु जंगल को ही वर्तमान में कुरुक्षेत्र बोला जाता है। ये बात मैंने बता दी आपको, कुरु जंगल ही वर्तमान में कुरुक्षेत्र है। कुरु जंगल का नाम ही कुरुक्षेत्र है वर्तमान में। कुरु जंगल, ये जो क्षेत्र है कुरुक्षेत्र का जंगल जो था वो पांचालों के साथ युद्ध करके राजा ने जीता था। पांचालों के साथ युद्ध करके राजा कुरु ने इस क्षेत्र को जीता था। इसी कारण इस क्षेत्र को कुरु जंगल कहा जाता था या कुरु का क्षेत्र कहा जाता था, कुरुक्षेत्र कहा जाता था। अगला क्वेश्चन है, राजा कुरु के नाम पर ही कौरव वंश का नाम पड़ा। राजा कुरु के नाम पे ही कौरव वंश का नाम पड़ा। ये कौरव वंश वो है महाभारत वाला। कौरव वंश का नाम किसके ऊपर पड़ा? राजा कुरु के नाम पर पड़ा। ये क्वेश्चन पेपर के अंदर पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, राजा कुरु का उत्तराधिकारी परीक्षित हुआ। राजा कुरु का उत्तराधिकारी परीक्षित हुआ। राजा परीक्षित ने अपनी राजधानी असंधिवत को बनाया। राजा कुरु का उत्तराधिकारी परीक्षित हुआ। उस राजा परीक्षित ने अपनी राजधानी असंधिवत को बनाया। असंधिवत का वर्तमान नाम है असंध और ये है करनाल जिले में। असंधिवत का वर्तमान नाम है असंध और ये असंध है करनाल जिले में। करनाल जिले की एक तहसील है। तो साथियों, ये तो की हमने आज की क्लास हरियाणा का प्राचीन इतिहास, हरियाणा के प्राचीन इतिहास के बारे में हम लोगों ने जाना इस क्लास के द्वारा। साथियों, आशा करता हूं आज की क्लास आपको पसंद आई होगी और आने वाले एग्जाम्स में आज की क्लास आप लोगों के लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। साथियों, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ज्यादा से ज्यादा चैनल को सपोर्ट करें और ज्यादा से ज्यादा चैनल को सब्सक्राइब करें। साथियों, आज की क्लास में इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।